जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर। जैसा कि आप देख रहे हैं रहे हैं बिहार सरकार सामान्य प्रशासन विभाग आज का ये नोटिस है, तो आपको देखना चाहिए। दिनांक बीस पाँच दो हज़ार बाईस प्रेषक में है सरकार के अवर सचिव यानी अंसारी जी हैं, सेवा में सभी जिला पदाधिकारी बिहार सरकार। देखिए क्या बात है, विषय है बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित प्रथम इंटर स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा 2014 में विज्ञापन के अनुक्रम क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र की उपलब्धता के संबंध में। महोदय देखिए यहाँ निर्देश निर्देशानुसार उपयुक्त विषय के संबंध में का, कहना है कि विषयात्मक प्रतियोगी परीक्षा हेतु विज्ञापन वर्ष 2014 में प्रकाशित किया गया था तथा इसके परिणाम परीक्षा फल के उपरांत दिनांक दिसंबर 2021 में सफल अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र के सत्यापन की कार्रवाई एवं काउंसलिंग का कार्य संपन्न प्रक्रियाधीन है। दूसरा में दो नंबर में दिया है, विदित हो कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा पटना द्वारा इस परीक्षा के लिए प्रथम बार दिनांक एक नौ दो हज़ार चौदह से इकतीस दस दो हज़ार चौदह तक आवेदन प्राप्त किए गए थे तथा <clears throat> यहाँ पे देखेंगे सी डब्ल्यू जे सी संख्या सत्रह हज़ार चार सौ पैंसठ दो हज़ार दो हज़ार चौदह विजय कुमार राय एवं अन्य बनाम बिहार राज्य सरकार एवं अन्य माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा दिनांक पच्चीस छः दो हज़ार पंद्रह को पारित आदेश के आलोक में पुनः अधिकतम उम्र सीमा में छूट प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी से दिनांक बाईस दो दो हज़ार सोलह से तेरह तीन दो हज़ार सोलह तक आवेदन प्राप्त किए गए। दूसरी बार आवेदन प्राप्त करते समय विज्ञापन में शुद्धि पत्र में स्पष्ट उल्लेख किया गया था कि विज्ञापन की शेष शर्तें यथावत रहेगी। उक्त परिप्रेक्ष्य में आयोग द्वारा दिनांक ग्यारह बारह दो हज़ार इक्कीस को एक नोटिस के माध्यम से पिछड़े एवं अति पिछड़े वर्ग के सफल, देखिए NCL वाले विद्यार्थी ध्यानपूर्वक देखेंगे, यदि उनको जहां भी समस्या होगा कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करेंगे। बहुत सारे लोग अब मिलेंगे जो आपके पक्ष में आएंगे, आपके लिए बोलेंगे, लेकिन शुरू से बोलते नहीं आए हैं, इस बात को भी आप देखेंगे समझेंगे। अंतिम दिनांक इतना इतना को किया गया। अब विज्ञापन के आठ वर्ष के पश्चात अभ्यर्थी से वर्ष 2014 का क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र की मांग किए जाने पर इसे सुलभ कर, करने में अभ्यर्थी द्वारा कठिनाई व्यक्त की गई। तीन में बिहार कर्मचारी चयन आयोग के अनुसार लगभग तीस तीन हज़ार पाँच सौ अभ्यर्थी के पास वर्ष दो हज़ार तेरह चौदह की अवधि की क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र उपलब्ध नहीं है, जबकि नियमावली देखिए एक एथेंटिक डाटा देख लीजिए, यहाँ पे पैंतीस सौ के पास के आरक्षण का लाभ करने हेतु इस अवधि की क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र का होना आवश्यक है। बोला जा रहा है कि वर्ष 2013-14 का कृमि रहित प्रमाण पत्र पैंतीस सौ विद्यार्थी के पास उपलब्ध नहीं है, उपलब्ध कराने में असमर्थ है। अब देखिए यहाँ पे चार नंबर, उपयुक्त समस्या के समाधान हेतु बिहार कर्मचारी चयन आयोग के पत्र संख्या अंठावन उनतीस आ दिनांक तेईस बारह दो हज़ार इक्कीस द्वारा सामान्य प्रशासन से मार्गदर्शन उपलब्ध करने का अनुरोध किया गया।
उपलब्ध मतलब इस पर अनुरोध किया गया कि आप क्या मार्गदर्शन देना है। इस संदर्भ में मुख्य सचिव बिहार की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय बैठक दिनांक 12/5/2022 को आयोजित की गई। आपको याद होगा कि देख लीजिए 12/5/2022 को आयोजित किया था। उसमें संपन्न परिस्थितियों के मद्देनजर समस्त विचारों उपरांत निर्णय लिया गया कि आयोग इसकी समीक्षा में समीक्षा में सफल पिछड़े वर्ग एवं अति पिछड़े वर्ग अभ्यर्थियों के लिए देखिए एक बारगी उपाय के रूप में तथा पूर्व पूर्व उदाहरण उदाहरण नहीं बनाए जाने की शर्त पर अभ्यर्थी के माता पिता के वित्तीय वर्ष तेरह चौदह के आय के आधार पर वर्ष तेरह चौदह का क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र निर्गत करने की व्यवस्था की जाए। तो यानी आपका अब समस्या समाधान हो चुका है, अब टेंशन नहीं ले। मैं कितना दिनों से बोल रहा हूँ कि NCL को मान्य किया जाएगा, यदि कोई दिक्कत हुआ तो पुराना NCL आप लोग के लिए जारी किया जाएगा, व्यवस्था किया जाएगा, लेकिन आपको निष्कासित नहीं किया जाएगा, आपको एक कागज़ के लिए नहीं निकाला जाएगा। ये मेरा बार बार प्रश्न था आप लोग से, बार बार मैं इस प्रश्न को उठाता था आप लोग के लिए ही। उपयुक्त के अवलोक में अनुरोध है कि प्रथम इंटर स्तरीय प्रतियोगी परीक्षा एवं 2014 के परिणाम में जिनकी सूचना आयोग द्वारा सभी जिला के उपलब्ध करा दिए जाएंगे। यदि आपने माता पिता के वित्तीय वर्ष तेरह चौदह के आय के आधार पर ऑफलाइन विधि से क्रीमी रही क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र के लिए प्रेस विज्ञप्ति प्रकाशित होने के पंद्रह दिन के अंदर आवेदन कर, करते हो और इनकी नियम नियमानुसार विधिवत अस्थायी जांच कराकर वर्ष 2013-14 के उनके माता पिता के वार्षिक आय के आकलन के आधार पर क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र आवेदन की तिथि से अधिकतम सात दिनों के अंदर निर्गत किया जाना सुनिश्चित किया जाए। प्रमाण पत्र के निर्गत करने हेतु अंचला अधिकारी से अनुकोटि के पदाधिकारी द्वारा की जाएगी एवं इसी पूरी तरह प्रक्रिया के पर्यवेक्षक जिला पदाधिकारी के स्तर से किया जाएगा। विशेष परिस्थिति में निर्गत किए जाने वाले यह क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र वर्ष तेरह चौदह से संबंधित होगा। यदत संबंधित प्रमाण पत्र का स्वरूप एवं अभ्यर्थी द्वारा समर्पित किया जाने वाला स्वयं शपथ पत्र पर इस पत्र के संलग्न है। अब देखिए ये सब हुआ आज का, ये सरकार के अवर सचिव के द्वारा ये है एक नोटिस है। आप इस बात को जानते हैं, मेरे द्वारा पहले भी बोला गया कि यदि अब देख लीजिए यहाँ पे क्या है, क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र पिछड़े वर्ग अत्यंत पिछड़े वर्ग के बिहार सरकार, कार्यालय का नाम, दिनांक, प्रमाण पत्र संख्या, ये सब आप करेंगे। यदि जिनके पास उपलब्ध नहीं है मेरे से कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, उनको मिल जाएगा, ये आप देख सकते हैं। तो यही आपका सूचना है कि अब NCL वाले जो भी विद्यार्थी हैं, NCL यानी कि न्यू NCL वाले, उनके लिए अच्छी खबर है, उनके लिए राहत भरी खबर है। आप देखते होइएगा बार बार मैं आपके पक्ष में था, बोलता था कि कभी आपको निष्कासित नहीं किया जाएगा। एक पेपर को लेकर, चूँकि आप भी पीटी मेंस सब कुछ दिए हैं, डीवी आप भी कराएं, तो आपको एक NCL को लेकर नहीं एक रास्ता निकाला गया जो आप सबके लिए अति आवश्यक सूचना है। आप सब सुने। यदि आपको इसमें भी कहीं पर किसी प्रकार का दिक्कत हो तो मेरा नंबर है, उस पर आप संपर्क करें, मेरे से बात करें। संपूर्ण सहयोग Exam Tour आपके साथ करेगी। अंत तक आपके साथ कदम से कदम मिलाकर चलने वाला कोई यूट्यूब चैनल है तो उसका नाम Exam Tour चैनल है। मैं अपना बड़ाई स्वयं नहीं कर रहा हूं, आप इसे देख सकते हैं कि आपके पक्ष में, आपके साथ में, आपके समस्या के समाधान के लिए कौन व्यक्ति आपके साथ हमेशा खड़ा रहे हैं, इस बात को आप भली भांति जानते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय युवा।